सर्दी का मौसम है और सभी घर में गोभी के पराठे तो बनते ही हैं और आज मैं बहुत ही स्पेशल टिप के साथ बताऊंगी कैसे आप परफेक्ट वे में गोभी के पराठे बनाएं। जनरली गोभी के पराठे फट जाते हैं बनाते समय या अच्छे नहीं बनते हैं और जिन्होंने कभी कुकिंग नहीं की है या पहली बार गोभी के पराठे बनाने जा रहे हैं ना, उनके लिए तो मैं बहुत ही स्पेशल ट्रिक के साथ बताऊंगी कैसे आप परफेक्ट वे में गोभी के पराठे बना सकते हैं। तो चलिए इसकी रेसिपी को चुटकी में बनाते हैं।
तो चलिए पराठा बनाने से पहले सबसे पहले हमें आटा लगाना है। तो यहाँ पर मैंने लिया है दो कप गेहूं का आटा और फिर इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक डालेंगे और साथ ही में इसमें हमें अजवाइन भी डालना है जो कि पचाने में हेल्प करेगा। तो यहाँ पे अजवाइन को हम हाथ से क्रश करके डालेंगे। वैसे आप चाहें तो चकला बेलन के ऊपर भी इसे क्रश करके ऐड कर सकते हैं, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो अजवाइन डालने के बाद इसमें हम थोड़ा सा धनिया पत्ती डालते हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। और एक बार सभी ड्राई Ingredients को हम हाथों से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने सभी को अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि पानी हमें एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करते हुए पानी डालेंगे और पानी तब तक डालेंगे जब तक कि ये एक डो जैसा ना बन जाए। यहाँ पर अभी हमें सॉफ्ट या मीडियम सॉफ्ट आटा भी कुछ नहीं लगाना है, सिर्फ उतना ही पानी डालेंगे जब तक कि ये पूरी तरीके से आपस में बंधने ना लगे। तो ये देखिए यहाँ पे अभी मैंने सिर्फ 200 सौ एम एल पानी का इस्तेमाल किया है और ये देखिए आटा तो बंद किया है लेकिन आप देख रहे हैं ना अभी काफ़ी हार्ड है। और जब पराठा बनाते हैं तो जो आटा होता है ना वो सॉफ्ट होना चाहिए। वैसे तो ये आटा पूरियाँ बनाने के काम में आ सकता है, लेकिन जब पराठा बनाना हो तो इसमें पानी डालकर इसे फिर से अच्छे से हमें नीट करना है जब तक कि ये सॉफ्ट ना हो जाए। और आप देख रहे हैं ना मैं यहाँ पे नीडिंग किस तरीके से कर रही हूँ, हाथों से इस तरीके से प्रेस करते हुए जब हम नीड करेंगे ना तो ये आटा बहुत ही सॉफ्ट बनता है। और आपने देखा होगा कि पहले की जो दादी नानियाँ होती थी वो बड़े परात में बहुत सारे क्वांटिटी में आटा को इसी तरीके से नीड करती थी, तो उनसे जो बने हुए पराठे होते हैं ना उनका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और वो काफ़ी सॉफ्ट भी बनते हैं। तो आपको ये स्टेप मिस नहीं करना है, ऐसे ही नीड करके एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, देखिएगा कैसे बनते हैं मस्त से पराठे। इस आटे को गूंथने में थोड़ी सी मेहनत है, लेकिन ये देखिए कितना अच्छा सॉफ्ट आटा बन के रेडी हो गया है। ये देखिए मैंने जो पहले आटा नीट किया था कितना कड़ा है ना, और इस समय देखिए धीरे-धीरे करते पानी डालते हुए कितना ये सॉफ्ट हो गया है। तो चलिए अब इसे हम ढक देते हैं और 20 मिनट्स के लिए इसे साइड रखते हैं। तो जब तक आटा सेट हो रहा है तब तक चलिए हम फिलिंग भी बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक बड़े साइज़ की ये गोभी ली है जिसे अभी तक मैंने धोया नहीं है। सबसे पहले हम इसके ग्रीन पार्ट को यहाँ पे जो स्टेम है इसे निकाल लेते हैं। तो सभी ग्रीन पार्ट को हम इस तरीके से निकाल लेंगे और गोभी के भी हम छोटे-छोटे टुकड़े कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा छोटे टुकड़े हमें नहीं करने हैं क्योंकि हमें इसे ग्रेट करना है, तो जितने बड़े टुकड़े होंगे उतना ग्रेट करने में आसानी होगी। जनरली लोग क्या करते हैं, पहले धो लेते हैं उसके बाद ग्रेट करते हैं, लेकिन कभी-कभी क्या होता है गोभी के अंदर थोड़े कीड़े हो सकते हैं, इस, इसलिए मैं इस तरीके से तोड़ने के बाद ही इसे कैसे धोती हूँ ये मैं आपको आगे दिखाती हूँ। तो यहाँ पे धोने के लिए मैंने ये एक बर्तन में गर्म पानी ले लिया है और गर्म पानी में डालकर हम गोभी को बिल्कुल अच्छे से धोएंगे। गर्म पानी में धोने से गंदगी पूरी निकल जाती है और गोभी बहुत अच्छे से साफ हो जाती है। तो सभी को ऐसे गर्म पानी में धोने के बाद मैंने इसे कपड़े पे निकाल लिया है और इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है ना उसे इस तरीके से हम कपड़े से पोंछ लेते हैं। और अगर आपके पास यहाँ पे टाइम है तो इसे आप पंखे की हवा में पंद्रह से बीस मिनट छोड़ दीजिए तो बहुत अच्छे से ड्राई हो जाएगा। तो चलिए अब हम गोभी को ग्रेट कर लेते हैं। तो ग्रेट करने के लिए मैंने यहाँ पे ये जो ग्रेटर लिया है ना, इसमें कई तरीके के ग्रेटर होते हैं छोटे बड़े।
तो यहाँ पे मैं मीडियम साइज़ वाला ग्रेटर यूज़ कर रही हूँ। अगर आपने बहुत महीन वाला ग्रेटर यूज़ किया ना तो गोभी में से पानी निकलता है, इसलिए यहाँ पे हमेशा ध्यान रहे कि मीडियम वाला ग्रेटर यूज़ करके ही इसे ग्रेट कीजिए। तो गोभी के बड़े बड़े टुकड़े मैंने कट किए थे, तो ये देखिए ग्रेट करना काफ़ी आसान है, इससे हाथ भी नहीं छिलेगा। और जो लास्ट का ये पार्ट बचता है ना, इसे हम फेंक देंगे या फिर आप चाकू से बहुत महीन कट कर सकते हैं, लेकिन मैं इसका इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। और इस तरीके से ये देखिए मैंने एक गोभी को ग्रेट कर लिया है, बहुत ही अच्छे से ग्रेट हो गई है। तो इसे आज हम दो तरीके से बनाएंगे। तो आधे गोभी को चलिए हम भून लेते हैं। तो भुनने के लिए पैन में डालते हैं तेल। तो लगभग तीन चम्मच तेल मैंने लिया है और तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें हम डालेंगे जीरा और साथ ही में हम थोड़ा सा अजवाइन भी डालेंगे, जिससे कि ये पचाने में हेल्प करेगा। और फिर तेल में साथ ही में इसमें हम अदरक भी डाल देते हैं, जैसे मैंने बहुत ही बारीक कट कर लिया है। और हल्का सा भुनने के बाद इसमें हम हरी मिर्च भी डाल देंगे। हरी मिर्च को भी थोड़ा सा सौटे करेंगे, बहुत ज़्यादा हमें नहीं भुनना है। और अब इसमें हम डालते हैं ग्रेट की हुई गोभी। तो आधी गोभी मैं अभी डाल रही हूँ और आधी गोभी को बगैर भुने कैसे बनाना ये मैं आपको आगे बताऊंगी, इसे आप ज़रूर देखिएगा। और गोभी को हम बिल्कुल अच्छे से एक बार मीडियम हाई फ्लेम पर रखकर थोड़ा सा सौटे करेंगे। लो फ्लेम पर रखकर नहीं इसे हमें भुनना है, क्योंकि गोभी में से पानी निकलेगा। और थोड़ा सा भुनने के बाद अब इसमें हम सभी मसाले भी डाल देते हैं। तो यहाँ पर मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है, थोड़ा सा गरम मसाला डालते हैं, थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी डालेंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें हम नमक डाल देते हैं। और साथ ही में धनिया पत्ती ज़रूर डालिए, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और फिर इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा chat masala. अगर आपके पास chat masala नहीं है तो आप यहाँ पे आमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और सभी को एक बार हम बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसालों को गोभी के साथ बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना है और यहाँ पर हमें तब तक कुक करना है जब तक कि गोभी थोड़ी सी ड्राई ना हो जाए। अगर गोभी में ज़रा भी मॉइस्चर होगा या पानी होगा ना तो फिलिंग करते समय थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, पराठे जो हैं फटेंगे। इसलिए हमें तब तक भुनना है जब तक कि ये ड्राई ना हो जाए। तो तीन से चार मिनट में ये देखिए गोभी अच्छे से कुक हो गई है और बहुत ज़्यादा पकाने की हमें ज़रूरत नहीं है, मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। फ्लेम को बंद करते हैं और इस फिलिंग को हम पूरी तरीके से ठंडा होने के लिए रख देंगे। और ये देखिए 15 मिनट्स हो गया, हमारा आटा भी बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया है और ये देखिए काफ़ी सॉफ्ट हो गया है। जब ढक के हम इसे रख देते हैं ना तो आटा और भी सॉफ्ट और लचीला हो जाता है। तो इसे हल्का सा नीट करने के बाद इक्वल पोर्शंस में डिवाइड कर लेते हैं। तो यहाँ पर इसे हम पाँच से छः इक्वल पोर्शंस में डिवाइड करेंगे, क्योंकि गोभी के जो पराठे बनते हैं ना वो थोड़े से मोटे बनते हैं। तो इसे मैंने सिक्स इक्वल पोर्शंस में डिवाइड कर लिया है। और अब हम आटे का एक पोर्शन लेते हैं, इसे हाथ में अच्छे से रोल करके चिकना कर लेंगे और अब इसे हम सूखे आटे के साथ अच्छे से कोट कर लेते हैं और इस तरीके से हम इसे हाथों से स्प्रेड करेंगे। वैसे तो आप इसे बेल भी सकते हैं। स्प्रेड करते समय आप देख रहे हैं कि किनारों को मैं पतला करती जा रही हूँ, लेकिन बीच में ये थोड़ा मोटा है ताकि फिलिंग को ये पकड़ के रख सके। अब बीच में हम रखते हैं अच्छी क्वांटिटी में फिलिंग, तो बहुत ज़्यादा नहीं भरना है, नहीं तो जो पराठे हैं वो फटेंगे। तो यहाँ पे लगभग मैंने दो टेबल स्पून फिलिंग एक बार में रखा है। और अब हम एंड्स को बिल्कुल अच्छे से इस तरीके से सील कर लेंगे। तो सभी एंड्स को पकड़ के इस तरीके से हमें सील करना है। वैसे इस स्टेप को करना थोड़ा सा मुश्किल होता है जिन्होंने कभी स्टफ पराठे नहीं बनाए या बस अभी नया नया स्टार्ट किया है कुकिंग करना, तो उनके लिए मैं एक आसान तरीका है जो कि आगे बताऊंगी, उससे आप ज़रूर देखिएगा। तो ये देखिए सभी एंड्स को अच्छे से सील कर लिया है और चलिए अब इसे हम सूखे आटे से फिर से कोट करते हैं ताकि बेलना आसान हो जाएगा।
और अच्छे से कोट करने के बाद यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात है कि इसे अभी बेलेंगे नहीं, बेलन से हाथ से इस तरीके से स्प्रेड करेंगे थोड़ा सा, ताकि जो फिलिंग है वो अंदर की स्प्रेड हो जाए अच्छे से। उसके बाद जब हम बेलन चलाएंगे ना तो बिल्कुल जेंटली हमें चलाना है, बहुत ही हल्के हाथों से हमें प्यार से इसे रोल करना है। अगर हल्का भी आपने प्रेशर अप्लाई किया ना तो फिलिंग बाहर आ जाएगी, रोटियां फट जाएंगी। तो ये देखिए एक पराठे को मैंने बिल्कुल अच्छे से रोल कर लिया है, बहुत ही परफेक्टली रोल हो गया है। और अब चलिए हम देखते हैं कि बगैर फिलिंग को भरे कैसे हम बनाएंगे पराठे। तो यहाँ पे मैंने सेम डो लिया है, उसको इक्वल दो पोर्शंस में डिवाइड कर लेते हैं और अब हम एक पोर्शन लेते हैं और इसे बिल्कुल पतला रोल करेंगे। यहाँ पे हमें मोटा बिल्कुल भी रोल नहीं करना है, पतला ही रोल करेंगे। और इसी तरीके से जो दूसरा पोर्शन लिया था उसे भी हम सेम इसी तरीके से सेम साइज में रोल कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो रोटियां बना ली हैं और अब हम एक रोटी के ऊपर स्प्रेड करते हैं गोभी की फिलिंग। तो यहाँ पर हमें बिल्कुल भी मोटा स्प्रेड नहीं करना है, चारों ओर इवनली इस तरीके से हम स्प्रेड करेंगे। ध्यान रहे कि फिलिंग को स्प्रेड करते समय एजेस को हमें छोड़ देना है और बिल्कुल पतला ही इस तरीके से हम स्प्रेड करेंगे। तो फिलिंग को चारों ओर स्प्रेड करने के बाद अब हम एजेस में लगाते हैं पानी। बहुत ही हल्का हम पानी हाथों से इस तरीके से लगाएंगे और अब हम लेते हैं दूसरी रोटी और इसे इस तरीके से स्टिक कर लेंगे। पानी लगाने से रोटियां अच्छे से स्टिक हो जाती हैं और जब हम सेकते हैं तो खुलती नहीं है। और एंड्स में इस तरीके से फोक से इंप्रेशन दे देते हैं जिससे कि ये बहुत ही अच्छे से सील हो जाएगी। तो जिनके स्टफ पराठे अच्छे नहीं बनते हैं, फट जाते हैं, बेलते समय प्रॉब्लम होती है, तो वो इस मेथड से भी गोभी के पराठे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए अब हम पराठे को सेकते हैं। तो यहाँ पे मैंने पैन को अच्छे से गर्म कर लिया है और गर्म पैन के ऊपर हम रखते हैं पराठा और इसे हम नीचे की तरफ से मीडियम हाई फ्लेम पर रखकर दो मिनट के लिए सेकने देंगे। तो नीचे की तरफ से थोड़ा सा सिकने के बाद अब चलिए इसे हम पलट देते हैं। तो ये देखिए कितने अच्छे ब्राउन स्पॉट्स आ गए हैं। तो ऊपर की तरफ से हम चलिए लगाते हैं घी। यहाँ पर आप बटर या तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घी लगाने से जो पराठे हैं ना उनका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और चलिए अब इसे हम पलट देते हैं और दूसरी तरफ भी हम लगाते हैं घी। आप देख रहे हैं ना कितने अच्छे से ये पराठा सिक गया है। थोड़े बहुत अगर पराठे फट भी जाते हैं ना सेकते समय तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसे ये देखिए मैंने पलट दिया है और कितना अच्छा ब्राउन स्पॉट्स आ गया है। देखने में काफ़ी क्रिस्पी, क्रंची और टेस्टी सा बना है। इसे स्पैचुला से हल्का सा प्रेस करते हुए उलट पलट कर थोड़ा सा सेकेंगे और ये देखिए कितने अच्छे से ये पराठा फूल भी रहा है, आप देख रहे हैं ना। तो अगर फिलिंग अच्छे से इवनली स्प्रेड होगी, अच्छे से रोल होगा तो ये पराठा बहुत ही अच्छे से फूलता है। ये देखिए कितना अच्छा फूल गया है पराठा और इवनली चारों ओर से अच्छे से सिक भी गया है। तो इसे हम और नहीं सेकेंगे, लगभग दो मिनट में पराठा बन के रेडी हो जाता है। बस चलिए इसे हम पैन से बाहर निकालते हैं और चलिए उस पराठे को भी सेक लेते हैं जहाँ पे मैंने दो रोटियों को बेल के स्टिक किया था। और इस पराठे को भी हम सेम उसी तरीके से सेकेंगे जैसे मैंने पहले वाला पराठा सेका है। और ये देखिए कितना अच्छा ये भी पराठा सेक गया है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। और आप देख रहे हैं ना बिल्कुल भी फटा नहीं है, काफ़ी अच्छे से सिक गया है, एंड्स अच्छे से स्टिक हैं। तो इस तरीके से आप ये पराठा भी बनाकर रेडी कर सकते हैं और कोई भी नहीं कहेगा कि आपने इतने सिंपल तरीके से एक गोभी का पराठा बना लिया है। और चलिए अब हम देख लेते हैं बगैर गोभी को कुक किए कैसे हम फिलिंग बना के गोभी का पराठा रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो मैंने थोड़ी सी गोभी बचा के रखी हुई थी, इस गोभी में हम डालते हैं सभी मसाले। अदरक हरी मिर्च का पेस्ट डाल देते हैं, साथ में जीरा डालेंगे, थोड़ा सा chat masala डाल देते हैं, साथ में इसमें क्रश करके अजवाइन डाल देते हैं जो कि पचाने में काफ़ी हेल्प करता है। इसे आप स्किप नहीं करें, इससे अच्छा फ्लेवर भी बहुत आता है। और फिर इसमें हम डालते हैं थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और सभी मसालों को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम लास्ट में इसमें हम डालेंगे धनिया पत्ती और नमक भी हम बिल्कुल लास्ट में डालेंगे जब हमें पराठे बनाना हो, क्योंकि नमक डालने के बाद सब्जियों में से पानी निकलता है और जो मिक्सचर है वो काफ़ी गीला हो सकता है। तो यहाँ पर एक टिप मैं दे रही हूँ कि आप थोड़ा सा सूखा आटा डाल दीजिए, जिससे कि जो भी मॉइस्चर होगा वो अब्जॉर्ब हो जाएगा और फिलिंग करना काफ़ी आसान होगा। तो इस तरीके से ये देखिए मैंने बगैर कुक किए हुए गोभी की फिलिंग बना के रेडी कर लिया है। और सेम उसी तरीके से आटे के बीच में हम रखते हैं फिलिंग, लगभग दो से तीन चम्मच फिलिंग रखकर एंड्स को अच्छे से सील कर लेंगे और इसे हम सूखे आटे के साथ कोट करके बिल्कुल अच्छे से जेंटली रोल करेंगे। बहुत ज़्यादा प्रेशर यहाँ पे भी अप्लाई नहीं करना है, बहुत ही हल्के हाथों से इसे रोल करना है। अगर ये वाले पराठे बेलते समय थोड़े फट भी जाए ना तो कोई मुश्किल नहीं है, आप आसानी से इसको सेक सकते हैं क्योंकि ये बगैर कुक किए हुए गोभी के पराठे हैं। और यहाँ पे जो गोभी का मिक्सचर है इसे बहुत देर तक नहीं रखना है, अगर आपने ज़्यादा देर तक रख दिया तो इसमें से मॉइस्चर निकलेगा और उसके बाद पराठे बनाना मुश्किल होगा। तो इस वाले गोभी के पराठे को आपको बिल्कुल भी वेट नहीं करना है, संग संग बनाते जाना है। तो एक पराठे को रोल कर लिया है, ये हल्के फुल्के कहीं कहीं से थोड़े से फट गए हैं लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसे भी हम उलट पलट कर घी लगाकर सेकेंगे जब तक कि गोल्डन ब्राउन स्पॉट्स ना आ जाए और ये अच्छे से सेकना जाए। तो बस सेकने का मेथड सेम है, बिल्कुल उसी तरीके से हमें सेकना है और फटाफट से आप दोनों तरीके से गोभी के पराठे बना सकते हैं। तो है ना गोभी के पराठे बनाना बहुत ही आसान, इसे आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिए। और इसे हम सर्व करेंगे आज राज चाची के अचार के साथ, जो कि पूरी तरीके से घर में बना हुआ है और टेस्ट में है बिल्कुल दादी नानी के हाथ के अचार जैसा। तो अगर आप भी इस अचार को खरीदना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप वहाँ पे क्लिक करके बाय कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, कैसे लगे ये गोभी के पराठे कमेंट ज़रूर कीजिए। और इससे पहले मैंने आलू पोहा के पराठे भी बनाए थे जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग और सिंपल सी रेसिपी है, जिसे आप यहाँ पे क्लिक करके ज़रूर देखिए।